बढ़ेंगे। कक्षा आठ की एनसीईआरटी Math आप देख रहे हैं। फोर का बी तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, फोर का सी में आगे बढ़ेंगे। जब तक सारे स्टूडेंट्स नहीं आ जाते हैं तब तक हम थोड़ा सा रिवीजन करेंगे और छोटी-छोटी बातें करेंगे। जी Sandhya Kaushik ji good morning, welcome, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और pvrstudy की तरफ से आप सभी छात्र छात्राओं को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। और इसी के साथ चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताओ आप सभी, एक बात बताओ, आ, कैसे बोलते हैं, सतहत्तर, उनतीस और एक सौ एक, इनमें कौन अभाज्य है? इनमें कौन अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर है? छोटा सा बात है, बता दो, फिर हम लोग अपने टॉपिक पे चलते हैं। अजीत कुमार, विवेक, अशोक जी, thank you सभी को। बताइए जल्दी बोलिए, सवाल का जवाब दीजिए। 77, 29 एंड 101 में कौन सा ऐसा नंबर है जो प्राइम नंबर है? कोई बताएगा? शर्मा रहे हो सब लोग, ना बताओगे? अच्छा ठीक है, 29 कौशिक जी ने बता दिया। चलिए अच्छा, तो ये सब तो आप लोग जानते हैं, फिर हम अपने टॉपिक पे चलते हैं ज़्यादा टाइम ना बिताते हुए। अ, <coughs> अभ्यास फोर का सी, मतलब इसको इंग्लिश में लिखेंगे एक्सरसाइज फोर का सी। इसमें एक सर्वसमिका है जो कि आप लोगों को नोट करना है, नोट डाउन करिए जल्दी से। A plus B plus C का होल स्क्वायर, ये आपने पढ़ा होगा। A plus B plus C का होल स्क्वायर इक्वल होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का square, two A B two B C plus two C A. ये क्या है? सर्वसमिका है, ठीक ना। Two A B plus two B C plus two C A, ये सर्वसमिका है, ठीक। जानते हो ना, इससे परिचित हो सभी। कोई समस्या होगी क्लास में कमेंट करना, क्लास छोड़ के मत जाना, बिल्कुल कोई समस्या होगी तुरंत बताना। रूपा एस एस, विराट अशोक, संध्या कौशिक जी, आ रहा है समझ में ना? सभी को समझ में आना चाहिए। तो ये तो हो गई सर्वसमिका। फोर सी का जो हमारा पहला सवाल है वो है A plus two B plus three C का whole square. A plus two B plus three C का होल स्क्वायर, इसका प्रसार ज्ञात करना है। बताओ, लगा लोगे ना, कर लोगे ना? क्या करना है? प्रसार करना है इसका। तो साथियों ये चीज हम इसी में रख देंगे। यहाँ पर देखिए, आपकी समझ के लिए बता दूं कि a बराबर तो a ही है, नीचे दिख रहा है ना? और बी बराबर क्या है, यहाँ से देखना, जल्दी बोलो, बी बराबर क्या है, कोई बताए बी बराबर क्या है। कृपा शंकर जी घूं घूं तो नहीं कर रहा है ना आज, सही है ना? आज हमने वो माइक्रोफोन ही हटा दिया। बी का वैल्यू क्या है, इससे कंपेयर करो क्या है, कोई तो बोलो। और बी का बताने के बाद सी का बताना, देखते हैं आप लोग कितना समझदार हैं। देखो यार ज़्यादा टाइम नहीं है, बी का वैल्यू यहाँ से देखोगे तो कितना है, कोई ना बताएगा, मैं ही बता देता हूँ। बी की जगह पे टू बी है, सी की जगह पर देखेंगे तो थ्री सी है। कमेंट आने में थोड़ा देर लगता है वैसे आप लोग का, तो चलो रख लेते हैं। ए की जगह पर ए, बी की जगह पर टू बी का होल स्क्वायर प्लस सी की जगह पर थ्री सी का whole square plus two A B, तो टू हो गया ए, ए का वैल्यू क्या है, ए ही है, और बी, बी का वैल्यू टू बी है, तो ये ए और two B plus two B C, two B C, B का मान क्या है, बहुत ध्यान से देखोगे तभी समझ में आएगा। रामफूल गौड़ जी भी जुड़ चुके हैं। टू मैंने लिख लिया, बी का वैल्यू रखेंगे टू बी और सी का वैल्यू थ्री सी और प्लस टू सी ए। अब टू सी ए में मान रखेंगे, किसका मान रखेंगे, सी का फिर ए का, तो सी का मान है थ्री सी और ए का मान ए है। बस इसी को हल करना है, बहुत ही दिमाग से चलना है। सवाल छोटा सा है, टॉपिक छोटा सा है, बातें छोटी सी हैं, लेकिन दिमाग बड़ा सा लगाना पड़ेगा। चलिए ए का स्क्वायर करेंगे, ए स्क्वायर ही रहेगा। टू बी का होल स्क्वायर मतलब फोर बी का होल स्क्वायर, थ्री सी का होल स्क्वायर का मतलब होता है नौ सी का होल स्क्वायर। ना समझ में आएगा तो कमेंट करना, टेंशन मत लेना, सब आएगा। इसका हल करोगे इतना तो दो दूना चार, यानी कि फोर ए बी, ठीक। इसको सॉल्व करोगे टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व बी सी, ये टू थ्री जा सिक्स, सिक्स ए सी, बस यही हो गया आंसर, ये विस्तार हो गया इसका, ठीक ना। नोट कर लो जल्दी से, फटाफट नोट डाउन करो तुरंत। आवाज़ वगैरह एकदम ठीक है ना? कोई प्रकार की समस्या किसी को हो तो बता देना, सब ठीक है ना? बोलो जल्दी से।
कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, नोट कर लीजिए। देखिए मज़ेदार क्लास नहीं, मज़ा नहीं आएगा चूंकि ये थोड़ा बड़े बड़े सवाल लगेंगे। इसमें का एक और बता देते हैं जो कि माइनस में है, उसको तो आप कर लोगे ना कि ना कर पाओगे? वैसे तो आप लगभग इसमें का नेटवर्क चेंज हो रहा था वाईफाई से, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगा। चलिए तो ये हो गया फोर सी का पहले का पहला सवाल। इसमें का एक आध और कर देते हैं, फिर आप लोग सब कर लेना, ठीक ना। चलिए पहले का तीसरा देखिए, minus three x plus two y plus z, minus three x plus two y plus z का होल स्क्वायर। इसका क्या करना है, विस्तार करना है। फार्मूला आप लोग जानते हो ना, पढ़े हो कि नहीं? फार्मूला जानते हो ना, कौन सा? इसको थोड़ा नीचे लिख देते हैं जिससे कि फार्मूला लगाने में आसानी हो। माइनस का थ्री एक्स प्लस, नोट करो आप लोग, टू वाई प्लस जेड का होल स्क्वायर। फार्मूला जानते हो, ये a plus B plus C का होल स्क्वायर होता है। कौन कौन फार्मूला याद किया बताओ जल्दी से, जिनको जिनको याद है हाँ नहीं बोलो ना, कोई नहीं याद किया। ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, बहुत ही आसान है ये, केवल यही तीन चीज़ें याद करना है ना, बाकी तो आप जानते हो। इधर two A B plus two B C plus two C A हो जाता है, है ना। बात समझ में आई? यार ये ऊपर थोड़ा चमकता है, मुझे समझ में नहीं आज तक कहाँ चमकता है कैसे। अब देखो अगर यहाँ वैल्यू की तुलना करें तो ए का वैल्यू यहाँ देखेंगे तो माइनस तीन बी है, अगर बी का देखेंगे तो क्या है, टू आई है, सी का देखेंगे तो जेड है, ठीक है, यही सारे मान रखने हैं। चलिए तो ए का मान माइनस तीन बी का होल स्क्वायर, बी नहीं है यार यक्स है भाई, यक्स माइनस का तीन एक्स का होल स्क्वायर प्लस बी का मान क्या है, यहाँ देखो मैंने रख दिया ना अलग, बी का मान टू आई, तो ये हो जाएगा टू आई का whole square plus C, C का मान जेड का स्क्वायर मतलब, और प्लस अब टू वाले में आ जाओ। पिंटू कुमार जी राम राम, और बताइए कैसे हैं। Two A B, two A का मान क्या है, कोई बोले ए का मान, अरे मान तो बोलो कम से कम, थोड़ा सा तो एक्टिव रहो। ए का मान माइनस थ्री एक्स और बी, बी का मान टू वाई, और फिर क्या रखेंगे two B C, two B, B का मान है टू आई और सी, सी का मान है Z plus two C A, C का मान है जेड और ए का मान है माइनस का थ्री एक्स। बस इतना ही मेन करना होता है। माइनस में है कौशिक जी, माइनस में है, माइनस का चिन्ह नहीं भूलना है। तो इस तरह से ये माइनस माइनस जब होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, थ्री थ्री जा nine x square, two two जा ये हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर और प्लस ये जेड का स्क्वायर। देखिए जीरो लेवल की Math है, लेकिन, लेकिन क्या है, ये आज बहुत आसान नहीं है, थोड़ा माइंड लगाना पड़ेगा। क्लास एट में पहुँच चुके हैं हम लोग और यहीं से हमारी शुरुआत होती है मजबूत कॉन्सेप्ट की। ये अब इतना हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो तिहाई छः दूना बारह, और ये माइनस में है इसलिए माइनस बारह एक्स वाई। कोई किसी को समस्या बताना एक एक पॉइंट पे, ये इतना हो गया। अब इतना हल करेंगे तो ये हो जाएगा दो दूना चार और प्लस चार वाई जेड, और फिर इधर वाला हल करेंगे, देखो यहाँ माइनस है तो माइनस और दो तिहाई छः एक्स जेड। ये उत्तर हो गया आपका। अगला नोट कर लीजिए, जिसको ना समझ में आएगा बोलना। कोई प्रकार की समस्या हो तुरंत बोलना निसंकोच। जल्दी नोट डाउन करें, फट फटाफट करें जल्दी जल्दी से। ये तो हो गए प्लस वाले फार्मूले। कौन से हो गए? प्लस वाले।
इसमें देखो एक माइनस वाला भी होता है ना, माइनस वाले में माइनस कर लेना और खुद से कर लेना यार। अब आप लोग समझदार हो ना, इतना कर लोगे ना, ठीक ना। अगर कोई समस्या है तो बताना, कर लोगे ना। नोट करिए, मैं हट जाता हूँ, जल्दी करिए एक मिनट के अंदर। हम अगला सवाल लाएंगे आपके पास, लेकिन इसको आप लोग <coughs> नोट कर लीजिए। हो गया, चलिए ठीक है, ठीक है। बस अब माइनस वाले में आप लोग माइनस लगा लगा के कर लेंगे, इसमें कुछ नया नहीं बचा है। अगर किसी के मन में कोई सवाल है तो अभी बोल दो, कोई डाउट है तो। किसी को कोई डाउट है जो सवाल लगा इसमें, जो लगा है, अगर किसी को कोई डाउट है तो बोलिए, और नहीं डाउट है तो छाप लीजिए बस चुपचाप, आगे चलिए। चलिए ठीक है, जाने दीजिए, ठीक है। बस माइनस वाला आप लोग खुद से कर लेना। इसके बाद आगे कह रहा कि सरल कीजिए। देखिए इसमें और भी सवाल हैं, अब आप लोग होमवर्क लिखो पहले, बिना होमवर्क के तो आप लोग करते नहीं हो, ये भी तो एक मुसीबत है। होमवर्क लिखिए, लिखिए होमवर्क। कृपा शंकर जी प्रभु, कल ही मैंने लिख दिया था फार्मूले, अगर आपने क्लास देखा हो तो। PVRstudy ग्रुप चैनल पर क्लास चली थी और उस पर क्लास अधिकांश होती रहती हैं। PVRstudy इलाहाबाद पर आप जुड़े हो इस समय ना, तो PVRstudy ग्रुप को भी मत भूलो, उसको भी याद रखो, क्योंकि कुछ क्लास वहाँ पे हो जाती हैं जो आपकी छूट जाती हैं। होमवर्क पहला लिखिए, m plus three n minus four p का होल स्क्वायर। इसको खुद से ट्राई करना, नोट कर लो जल्दी से, होमवर्क है। दूसरा seven plus four a minus three b का होल स्क्वायर, ये होमवर्क है, हमने करवा दिए हैं वर्क, जैसे वैसे करना है। जो स्टूडेंट्स नहीं देखे हैं वो थोड़ा सा पीछे करके क्लास को फिर से देखें, ठीक ना, पीछे करके देखें, उन्हें समझ में आएगा। ये तीनों करना खुद से, कोशिश करोगे तो कभी हार नहीं होने वाली है, और नहीं करोगे तो फिर भगवान ही मालिक हैं।
ठीक ना, कर लोगे अब ये सब? ओके ठीक है। तो साथियों इसमें लगभग में सब कुछ हो चुका है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो बताइए। बाकी सब में अगला जो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है जिसके बोलते हैं सवाल नंबर दूसरा। सवाल नंबर दूसरा में क्या करोगे, इसमें फार्मूला लगा देना है, बीच में प्लस माइनस का चिन्ह लगाते जाना है और ये कट जाएगा। ठीक है, प्लस और माइनस का कैसे होगा जी? प्लस और माइनस का जो है अगर गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा। ठीक है, लव is life ji, good morning. और बताइए आप नए नए जुड़े हैं क्या? जो भी छात्र छात्राएं नए नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखेंगे, उनकी क्लास उनको मिलेगी। सुबह पाँच बजे से शुरू होती है, रात्रि ग्यारह बजे तक क्लासें होती हैं अलग अलग समय पर। और हाँ, बेल आइकन ऑन करना मत भूलना, एक बेल आइकन होती है नोटिफिकेशन की बटन, आप लोग की कंप्लेन होती है इसलिए बता रहा हूँ। चलिए अब मान ज्ञात करना है नौ सौ सत्तानवे का होल क्यूब, मान बताओ, बताइए कौन कौन बता लेगा। ये थोड़ा सा अलग है, ये इसी में का है, फोर सी के बाद का। बताइए कौन कौन कर लेगा, कर लोगे? देखिए ऐसी संख्याओं को नियरेस्ट टेन या नियरेस्ट थाउजेंड से सब्ट्रैक्ट करते हैं। जैसे नौ सौ सत्तानवे आप जानते हो किसके नज़दीक है ये, एक हज़ार के कि सौ के? नाइन हंड्रेड नाइन्टी सेवन किसके पास है, हंड्रेड के कि थाउजेंड के? देखो ये वन थाउजेंड के करीब है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, वन थाउजेंड के। जी बिल्कुल, अमित कुमार, विराट जी, समझ में आ रहा ना आप सभी को? वन थाउजेंड के नियरेस्ट है, तो इसको हम एक काम करेंगे, यहाँ पे थोड़ा बढ़ा देते हैं इधर, इसको हम वन थाउजेंड माइनस थ्री का होल क्यूब कर सकते हैं। बोलो कर सकते हैं ना? कर सकते हैं, तो ठीक है कर लो। फिर थोड़ा नीचे लिखते हैं जिससे कि फार्मूला भी लगा सकें। देखो ये ए माइनस बी का होल क्यूब फार्मूला होता है, ये हो जाएगा एक हज़ार माइनस तीन का होल क्यूब। इतना बात समझ में आ रही ना? अब ये हो जाएगा A cube minus B cube minus three A B और ए माइनस बी। बोलो ये सूत्र सही लिखा है? जल्दी कमेंट करके बताओ फटाफट। कृपा शंकर जी कल आप थे ना?
कल हमने फार्मूला लिखा था, बताइए फार्मूला सही है या नो? सही सही बताना, चिन्ह वगैरह सही है। चलिए तो फार्मूला सही है। ए का मान वन थाउजेंड, बी का मान थ्री, ए का मान वन थाउजेंड, बी का मान थ्री और ये one thousand minus three. Okay, देखो साथियों तीन जीरो है यहाँ पर। एक हजार का होल क्यूब करोगे कितना आएगा पता है आपको? कोई जानता है? एक हजार का होल क्यूब का मतलब है एक हजार गुणा एक हजार गुणा एक हजार। बात समझ में आई ना? यानी कि फाइनल में तीन तीन छः तीन नौ जीरो लगेगा। कितना लगेगा? नौ जीरो लगेगा। और इस तरह से ये हो जाएगा, देखो तीन छः नौ जीरो। भूलना मत, एक भी जीरो गया तो फिर आप जीरो हो जाओगे, एक भी जीरो कम ना होने पाए। माइनस तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, ये हो जाएगा तीन त्रिक का नौ और इसमें गुणा करोगे तो ये हो जाएगा नौ हजार। ठीक, बात समझ में आ रही ना? नोट डाउन करते चलिए। और ये हो जाएगा मल्टीपल का साइन लगाओगे, इसको घटाओगे तो नौ सौ सत्तानवे। बस यही सारा खेला था, हल कर लो इसको। ये नौ जीरो लगाओ पहले, माइनस सत्ताईस माइनस इसका गुणा करेंगे, देखो तीनों जीरो पहले लिख लीजिए जो भी है, उसके बाद नाइन से गुणा कर दीजिए तो नाइन से बन जा सिक्सटी थ्री का थ्री कैरी आया सिक्स है ना, नौ सौ तिरसठ होता है ना, तिरसठ का तीन हासिल आया छः, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी छः सत्तासी का सात हासिल कितना आया आठ, और फिर नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन में एट एड करोगे तो हो जाएगा एट्टी नाइन। बात कंफर्म हुई ना? एक बार फिर से ट्राई कर लो। नाइन से बन जा sixty three, carry six, nine nine जा एट्टी वन, सिक्स एट करेंगे एट्टी सेवन, एट बचा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन में एट एट किया तो एट्टी नाइन। इतना ठीक है। अब देखिए साथियों, एक समान चिन्ह वाले जुड़ जाएंगे, असमान चिन्ह वाले घट जाएंगे। इसका इसका चिन्ह माइनस माइनस से जुड़ जाएगा, क्या हो जाएगा? जुड़ जाएगा। तो ये सत्ताईस इसमें जुड़ जाएगा। तो फाइनल में इसको लिख लो, इसको लिखना ही बहुत बड़ी बात है आपस में।
इसमें जुड़ेगा तो नवासी तिहत्तर डबल जीरो ना लगेगा, फिर सत्ताईस लास्ट में जुड़ जाएगा, इतना हो जाएगा। बस हो गया ना, घटा लीजिए, जो आएगा आंसर हो जाएगा आपके सामने, ठीक ना। घटा लोगे ना आप? चलिए करके दिखाते हैं घटा के कितना आएगा। जल्दी सब ट्रैक करके बताइए कितना आएगा इसको इसमें से। इतना तो कर लोगे ना, जोड़ना घटाना तो आता है ना आप सभी को, करके बताना, अब ना बताएंगे। घटा तो लोगे ना, घटा लोगे कि नहीं? अरे जी इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर पाओगे कि नहीं? घटाना है ऊपर नीचे लिख के ऐसे करना है। कुछ लोग तो सोच रहे हैं कौन बहुत बड़ा कांड करना है हमें। ये लास्ट में क्या है, two seven zero three seven nine eight, इसके आगे कुछ नहीं है तो जीरो जीरो बढ़ा सकते हो। बस यही तो करना है। घटा लो इसमें से, यहाँ से एक उधार जाएगा, यहाँ लास्ट में दस तक बनेगा, दस में से सात जाएगा तो तीन, ये नौ, नौ में से दो गया सात, नौ में से जीरो गया जीरो, नौ में से तीन गया छः, नौ में से सात गया दो, नौ से नौ जीरो, नौ से आठ एक, और ये, अ, नौ, और ये नौ, ठीक। और इसमें से तो एक उधार ही चला गया था, खत्म हो गया था, मतलब यही आ गया फाइनल में। कितना आ गया, नाइन नाइन, नीचे लिख दूं, नीचे नहीं दिख रहा है, सामने लिख देता हूं, देखो सामने जो आया answer nine nine one zero two six zero seven three. इसका तीन बार गुणा करके देख लो, उतना ही आएगा। ये बात समझ में आई ना? जिनको नोट करना है जल्दी से कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए तुरंत, जल्दी करिए, उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं। तुरंत नोट डाउन करिए। आपको बता दें आपकी कल जो क्लास चली थी पच्चीस नंबर क्लास, वो PVRstudy group channel पर चली थी। तो इसको अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तुरंत जाके कर लेना। PVRstudy group channel YouTube पर PVRstudy Allahabad का छोटा चैनल है। कल की क्लास इसी पर हुई थी और अगली आने वाली क्लास भी उसी पर होगी, इसलिए आप लोग उस पर अवश्य जुड़ें क्योंकि उसको आगे बढ़ाना है। अब वक्त आ गया है बढ़ाने का, नया साल आने वाला है, ठीक ना। सभी लोग किए हो ना इसमें से उसको सब्सक्राइब किए हो, जुड़े हो कि नहीं उसमें? क्यों ऐसा बोलते हैं हम? क्योंकि आपकी कंप्लेन होती है कि सर अगली क्लास मुझे नहीं मिली, मुझे पिछली क्लास नहीं मिली, क्या करें हम? तो आपको करना यही है कि आप हमें हर जगह कांटेक्ट किए रहें, जुड़े रहें हर जगह से, तभी समझ में आएगा। बाकी आपकी इच्छा। अगला दूसरा एक सवाल है, लेकिन उसके पहले आप इसमें से कुछ होमवर्क नोट कर लीजिए। होमवर्क नोट डाउन करने के बाद अगला सवाल पे चलिए। होमवर्क लिखिए 501 का होल क्यूब। क्या है? 501 का होल क्यूब। बाकी आप लोग कर लेंगे। पाँच बज चुका है, पाँच बजे से आपकी क्लास डेली होती है ना। होमवर्क नोट डाउन करो। 501 का होल क्यूब, दूसरा 399 का होल क्यूब, तीसरा 408 का होल क्यूब। कर लोगे ना? इसका मान बताना सभी का। कर लोगे ना? ना कर पाना तो बता देना, ना कर पाना तो बता देना बिल्कुल। ठीक, चलिए, हाँ चलिए आगे चलते हैं। बस हो गया, नोट कर लिए। देखिए साथियों, इसका जो दूसरा सवाल है वो मान ज्ञात करने वाला है, लेकिन थोड़ा सा हटके है, थोड़ा सा अलग है। नोट करिए। अगला सवाल थोड़ा सा निराला है, सबसे जुदा, सबसे हटके है। वो क्या है देखना। मान ज्ञात कीजिए। इसमें का मुख्यतः सवाल नंबर दूसरा है, फोर का सी। मान ज्ञात कीजिए। कह रहा कि यक्स का क्यूब माइनस वाई का क्यूब, किसका? एक्स का क्यूब माइनस वाई का क्यूब, इसका मान बताना है। लेकिन कब बताना है? यदि x minus y equal four और x y equal twenty one, इसका मान बताना है। लेकिन कंडीशन है कि उसमें x माइनस वाई चार दिया है और एक्स वाई इक्कीस दिया है। कौन कौन कर लेगा? जल्दी से हाथ उठाओ तुरंत। हम देख रहे हैं कौन कौन उठाता है, कौन कौन नहीं उठा रहा है। अभी इतना ठंडी भी नहीं हो रही कि आप लोग ना उठा सको। आ जाएगा ना सिकंदर प्रजापति जी, शिव कुमार, अजीत कुमार, विराट अशोक, कर लोगे ना? देखिए समझने वाली बात है। यहाँ पर एक फार्मूला होता है, आप सभी उसको जानते हो बहुत अच्छे से। हम इसको फार्मूला के रूप में ओपन करेंगे।
अब फार्मूला ना लिखेंगे तो यक्स का क्यूब माइनस वाई का क्यूब माइनस थ्री एक्स का वाई और यक्स माइनस वाई। इतना समझ में आया? ए माइनस बी का हो वो ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब नहीं यार, गड़बड़ है ये, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता ना, ऐसा होता है ये कुछ एक्स माइनस वाई का होल क्यूब होता है, है ना, ऐसा होता है ये एक्स माइनस वाई का whole cube minus three x y और ये एक्स माइनस वाई। बोलो ऐसे ही तो होता है ना, चूंकि ये वाला चीज इधर आ जाएगा तो वही बन जाएगा ना फाइनल में, ये होता है ना, नोट करिए। हाँ चले आगे। देखिए इसमें विस्तार भी है और एक होता है इसका दो फार्मूला होता है, एक विस्तार का होता है, एक गुणनखंड का होता है। तो हम विस्तार वाला लिख रहे हैं यहाँ पर, ये मत सोचना कि हमने तो ये तो ये लिखा है, वहाँ पे कुछ और बताया था। एक विस्तार का होता है, एक गुणनखंड का होता है, ठीक है। तो ये माइनस वाला है, चलिए, और ये माइनस वाले में एक चीज होता है, ये प्लस होता है, देखो ऐसे तो दिया है ना, ठीक ना, बाकी ठीक है। अब मान रख देना है एक्स माइनस वाई का मान चार, एक्स माइनस वाई की जगह पे four plus three into x into y की जगह पे ट्वेंटी वन और एक्स माइनस वाई की जगह पर फोर। बस इसी को हल कर लेना है। चार चौक सोलह चौका चौंसठ और प्लस इसका सबका गुणा कर लो, कितना आएगा, अरे करके देख लो, चार तीन बारह, बारह एक कम बारह के दो हासिल है एक, <clears throat> बारह दूना चौबीस एक पच्चीस, जोड़ लीजिए, चार दो छः, छः पाँच ग्यारह हासिल एक, दो एक तीन। देखो तीन सौ सोलह आ रहा है। फोर का सी का क्वेश्चन नंबर सेकेंड का पहला बताइए। फोर का सी सेकेंड का पहला दिया ही नहीं होगा ये, ये दक्षता अभ्यास फोर है। हाँ सही है, ठीक ना, नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, बहुत आसान है, कोशिश करेंगे तो सब आसान ही होता है।
हो गया, नोट कर लिए। देखिए साथियों, आपको बता दें कि आपकी सारी क्लास यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री हो चुकी है। अब अब आपको यूट्यूब पर देखने के लिए कोई भी चार्ज पे नहीं करना है। लेकिन जो लोग स्पेशल सुविधा का लाभ लेना चाहते हैं, जिनको यूट्यूब पर क्लास नहीं ढूंढने का टाइम है, वो सारी क्लास व्हाट्सएप पर मंगा सकते हैं। व्हाट्सएप पर मंगाने के लिए व्हाट्सएप नंबर दिया गया है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पर क्लास मंगाएंगे जीरो लेवल की तो आपको चार्ज पे करना होगा पाँच सौ उनचास रुपये। ठीक है, अब ये क्लास ख़त्म हो गई, जिसको जाना वो जा सकता है। आधे घंटे की क्लास थी। अगली क्लास होगी छः बजे से, फिर साढ़े छः बजे से, फिर सात बजे से, फिर आठ बजे से। बहुत सारी क्लासें हैं। अगर आपने ज्वाइन किया है तो आपको सारी क्लास यूट्यूब पर मिलेगी, ठीक ना। तो जो लोग क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं, डेली Math सीखना चाहते हैं, Math में वास्तव में उनको समस्या है, वो घर बैठे गारंटी के साथ Math सीख सकते हैं। Math बहुत आसान है, इसके लिए वो स्पेशल वाली क्लास ज्वाइन कर लें, वीआईपी वाली, ठीक ना। बात समझ में आई? तो चलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। अगर कोई किसी का सवाल है तो आप पूछ सकते हो, बाकी अगर इसको नहीं करना है तो मत करिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए, यूट्यूब पर सारी क्लास जो भी मिले बिल्कुल फ्री देखते रहिए, कुछ भी पे नहीं करना। और हाँ, आपका ये PVRstudy group, इसके पीछे वाली क्लास देखना है, 25 नंबर क्लास, तो इस पर जाइए तुरंत। अभी जैसे ये क्लास खत्म होगी तुरंत उस पर जाइए। PVRstudy group पर कल लगभग डेढ़ घंटे की क्लास चली थी, 90 मिनट की लाइव क्लास थी लगभग में। जाके अभी तुरंत देखना PVRstudy group पर। और हाँ, एक बात, बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, सब्सक्राइब करके और ये बेल आइकन जो घंटी की बटन होती है ना बगल में, इसको लोग हल्के में लेते हैं, मैं कभी बताता नहीं हूँ, उसको जरूर कर लिया करिए। बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन किया करिए। ऑल नोटिफिकेशन नहीं तो आपको मालूम नहीं चलेगा क्लास कब हो गई, तो छूट जाएगा, ठीक ना। चलते हैं फिर, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद। अगली क्लास में फिर से मिलेंगे छः बजे के बाद, आ जाइएगा छः बजे सभी।